ये camera और इस पिक्चर्स को देखकर आपके मन में सवाल ज़रूर उठा होगा कि भाई camera का जो लेंस है वो तो गोल है, फिर पिक्चर्स जो है वो स्क्वायर रेक्टेंगुलर शेप में क्यों बनी हुई है, वो गोल क्यों नहीं बनी, इतना बड़ा भेदभाव क्यों होता है? बहुत ही नाइंसाफ़ी है। लेकिन इस नाइंसाफ़ी के पीछे क्या कारण है ये हम आज इस वीडियो में आपको बताएंगे। तो दोस्तों वीडियो में आखिर तक हमारे साथ बने रहिएगा और चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा। दोस्तों दोस्तों camera का जो लेंस होता है वो मनुष्य की आंख की तरह होता है, यानी कि बगैर इंसान की आंख हो गई camera का लेंस। ये एक प्रकार से इंसान की आंख ही बनाई गई है। ये ठीक वैसे ही काम करता है जैसे इंसान की आंख काम करती है। जिस तरह आंख का रेटिना गोल होता है उसी तरह से camera का लेंस भी गोल बनाया गया है। अब सवाल ये है कि अगर लेंस गोल है तो वो पिक्चर भी राउंड शेप में ही कैप्चर करता होगा, फिर ये जो पिक्चर की प्रिंट निकल कर आती है वो राउंड शेप में ना होकर स्क्वायर या फिर रेक्टेंगुलर शेप में क्यों होती है? तो दोस्तों इसका जवाब ये है कि आप अपनी आंखों के गोल रेटिना से कुछ देखते हैं तो आपके माइंड में उसकी जो image बनती है वो स्क्वायर होती है। अब जैसे कि बताया गया है कि कैमरे को मनुष्य की आंखों की तरह बनाया गया है, तो इसके चलते फोटो को भी बिल्कुल वैसा ही बनाया गया है जैसा कि आपके बैक ऑफ माइंड में किसी भी चीज़ को देखने के बाद छपता है। दोस्तों अब एक और सवाल उठता है कि अगर पिक्चर को स्क्वायर शेप में ही बनाना था तो फिर लेंस को राउंड शेप में क्यों बनाया गया? इसका जवाब है कि camera का लेंस आपके टारगेट सब्जेक्ट के आसपास का एक बड़ा सा एरिया कवर करता है। उस बड़े से सर्कल में बीच में जो स्क्वायर होता है वो आपका फोटो बनता है। लेंस के आसपास का कुछ भाग जो है वो ब्लर हो जाता है। अगर camera का लेंस स्क्वायर बनाया जाता है तो आपका फोटो किनारे से ब्लर हो जाएगा। तो आपका फोटो अच्छी क्वालिटी का और क्लियर बने, इसी वजह से कैमरे का लेंस राउंड शेप में बनाया जाता है। तो दोस्तों अब आपको पता चल गया होगा कि camera का लेंस गोल होता है, इसके बावजूद भी आपका जो फोटो होता है वो स्क्वायर या फिर रेक्टेंगुलर शेप में क्यों होता है। तो दोस्तों उम्मीद करते हैं आज की वीडियो की ये जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। दोस्तों वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके साथ में बेल आइकन भी प्रेस कर दीजिए ताकि आगे भी ऐसी जानकारी से भरी वीडियोस आपको मिलती रहे। तो दोस्तों मिलती है अगली वीडियो में कुछ ऐसी ही नई जानकारी के साथ।